बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के आदेश के बाद भी KK Pathak की ओर से लेटर नहीं निकालने के मामले को लेकर विपक्ष का हंगामा लगातार जारी है। शिक्षा मंत्री विजय चौधरी के आश्वासन के बाद भी विपक्ष बेल में हंगामा जारी रहा। विधानसभा अध्यक्ष नंदकिशोर यादव ने विपक्ष के रवैये को गलत बताते हुए कहा कि जब शिक्षा मंत्री ने कह दिया कि सरकार मुख्यमंत्री की घोषणा को सुनिश्चित कराएगी, फिर हंगामे का मतलब नहीं बनता।
इसलिए प्रश्नोत्तर काल बाधित मत करिए, अपने स्थान पे बैठिए, शून्य काल में अपनी बात कहिएगा। और जो विषय आप उठा रहे हैं, माननीय मंत्री ने स्वयं कहा है, आप पहले जाइए तब बुलवाएंगे उनको। अपने स्थान पे बैठिएगा तब माननीय मंत्री बोलेंगे।
वहीं शिक्षा मंत्री विजय कुमार चौधरी ने कहा कि किसी भी अधिकारी को, हम लोगों को, सरकार में आम लोगों को भी गाली देने का अधिकार नहीं है, तो शिक्षक और विधायक को कैसे कोई गाली दे सकता है।
अध्यक्ष महोदय, कल आसन साक्षी है और सारे सदन के लोगों ने बात उठाई थी और इसमें सभी
वहीं नीतीश कुमार की तरफ से कही गई बात को उन्होंने फिर से दोहराई और सुनिश्चित की।
विद्यालय 10 से 4 चले और शिक्षक 15 मिनट पहले पौने दस तक विद्यालय पहुंचे। ये मुख्यमंत्री की आधिकारिक घोषणा सदन में है और माननीय सदस्य आज कह रहे हैं कि जिला स्तर के कुछ जिलों के पदाधिकारियों द्वारा कोई इससे अलग हटके कोई निर्देश जारी किया गया है। सरकार उसको जरूर देखेगी और मुख्यमंत्री की जो इस सदन में घोषणा है, सरकार उसका अनुपालन सुनिश्चित करेगी।
वहीं शिक्षा मंत्री विजय चौधरी के आश्वासन दिए जाने के बाद भी विपक्ष का हंगामा जारी रहा। विपक्ष ने सदन से बाहर आने के बाद नारेबाजी भी की और सरकार की चुप्पी पर हमला बोला है।
सदन में कल घोषणा किया था, परसों भी घोषणा किया था, उसका इम्प्लीमेंटेशन नहीं हो पाया है। और जो पत्र दिया गया है कई जिलों में, उसमें जो पत्र पहले वाला था उसी पत्र को उन्होंने जारी करने का काम किया है। और, और तो और जो एससीएस है शिक्षा विभाग का, उनका एक वीडियो आया है, वह वायरल हुआ है कि शिक्षकों को वो गाली दे रहे हैं।
शिक्षकों को प्रताड़ित, अपमानित और लांछित करने का काम ही कर रहे हैं। ऐसे उनकी लांछना से बहुत से हमारे शिक्षक अवसादग्रस्त हो गए और मुख्यमंत्री बार-बार सदन के अंदर घोषणा करते हैं और उनकी घोषणा का जो अवहेलना हो रहा है, अवमानना हो रहा है, ये मुख्यमंत्री जी प्रतिष्ठा का विषय क्यों नहीं बना रहे हैं? अगर मुख्यमंत्री को शर्म नहीं आती है तो हमें शर्म आती है।
विद्यालय
विजय चौधरी ने कहा कि विधान परिषद में भी ये मामला उठा था, वहां के सदस्यों ने पेनड्राइव भी उपलब्ध कराया और वहां के सभापति पूरे मामले को देख रहे हैं। उनकी जो भी अनुशंसा होगी सरकार उसे लागू करेगी। वहीं शिक्षा मंत्री विजय चौधरी ने पूर्व शिक्षा मंत्री चंद्रशेखर द्वारा मोबाइल में वीडियो दिखाने पर भी आपत्ति जताया। वहीं विधानसभा अध्यक्ष ने भी कहा कि इस तरह की नई परंपरा शुरुआत नहीं होनी चाहिए।
बैठिए, बैठिए वीरेंद्र जी, भाई।